हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK the knowledge में। इसमें हम आज बात करेंगे हमारे अगले जो अधिकार हैं उनकी। अधिकार हमारे आखिरी के दो बचते हैं, एक सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार और दूसरा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये दो अधिकार बचते हैं, उनतीस, तीस और बत्तीस। इकतीस मैंने आपको बताया था संपत्ति का अधिकार था जो हटा दिया गया था, वो तीन सौ ए में जोड़ दिया गया था। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारे अगले अधिकार, सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार उनतीस और तीस। सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार आर्टिकल उनतीस और तीस। सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार आर्टिकल उनतीस और तीस। आर्टिकल उनतीस और तीस इसमें अल्पसंख्यकों के लिए अधिकार दिया गया है। अल्पसंख्यकों की संस्कृति और शिक्षा को के संबंधित उनको सुरक्षा के लिए ये अधिकार बनाया गया है। आर्टिकल उनतीस क्या कहता है? आर्टिकल उनतीस कहता है कि भारत की किसी भी भूमि पर, भारत की किसी भी भूमि पर, किसी भी जगह पर रहने वाले प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार है। कि भारत की किसी भी, भारत के किसी भी भाग, भारत के किसी भी भाग पर रहने वाले रहने वाले प्रत्येक नागरिक को, प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति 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 सुरक्षित रखने का अधिकार। आर्टिकल उनतीस कहता है कि भारत के किसी भी भाग पर रहने वाले प्रत्येक नागरिक को, कोई भी नागरिक को जो भारत की भूमि पर रहता हो, जिसका जन्म भारत में हुआ हो, अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार उसको दिया गया है। दूसरा क्या कहा गया है कि जो सरकारी शैक्षणिक संस्थाएं हैं या फिर वित्तीय सहायता प्राप्त कोई संस्था है, प्रत्येक नागरिक को धर्म, जाति, नस्ल के धर्म, नस्ल, जाति, लिंग के आधार पर प्रवेश की मनाही नहीं कर सकता।
सभी सरकारी शिक्षण संस्थाएं या वित्तीय सहायता प्राप्त, वित्तीय सहायता प्राप्त संस्था। जाति, धर्म, लिंग, नस्ल के आधार पर प्रवेश की मनाही नहीं कर सकता, प्रवेश की मनाही नहीं कर सकता। कि किसी भी व्यक्ति को, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, उसको प्रवेश के लिए नहीं रोका जा सकता। उसको भी उतना ही अधिकार है जितना अन्य धर्म, भाषा, संप्रदाय के लोगों को है। उनके साथ भी किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगला अधिकार है शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना। आर्टिकल जो तीस है वो शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना करता है अल्पसंख्यकों के लिए। अल्पसंख्यकों को यह भी विशेष अधिकार है कि वो अपनी संस्थाएं स्थापित कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति को ये अधिकार दिए गए हैं। अगला अधिकार है आर्टिकल तीस। आर्टिकल तीस कहता है कि शैक्षणिक संस्थाएं, शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और उनका प्रबंधन। आर्टिकल जो तीस है, आर्टिकल तीस शैक्षणिक, शैक्षणिक संस्थाएं एवं शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना करना, स्थापना करना व उनका प्रबंध करना अल्पसंख्यकों का अधिकार, अल्पसंख्यकों का, अल्पसंख्यकों का अधिकार है। कि अल्पसंख्यकों को यह अधिकार दिया गया है कि वे शैक्षणिक संस्थाएं स्थापित कर सकते हैं। मतलब भाषा या धर्म, भाषा या धर्म पर आधारित जितने भी अल्पसंख्यक हैं उनको प्रत्येक को अपनी अलग से शैक्षणिक संस्थाएं स्थापित करने का अधिकार दिया गया है और साथ ही धन का प्रबंधन करने का भी अधिकार दिया गया है कि वो धन को एकत्रित कर उसकी मैनेजमेंट कर सकते हैं। इसका भी अधिकार उनको दिया गया है आर्टिकल तीस के तहत अल्पसंख्यकों। उसके अलावा कि राज्य के लिए यह भी है कि जितने भी जो शैक्षणिक संस्थाएं होगी वो किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं करेगी। ये नहीं कि ये अल्पसंख्यक लोग हैं इनके लिए कुछ कम सुविधाएं या उनके लिए विशेष सुविधाएं, इस प्रकार का कोई भेदभाव भी नहीं करेगी सरकार। ये बताया गया था आर्टिकल तीस में।
ये थे आर्टिकल उनतीस और तीस, ये दो प्रकार के आर्टिकल थे जिसमें सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। जो ये सभी के ये जो अधिकार थे अल्पसंख्यकों के दिए गए थे, अल्पसंख्यकों की संस्कृति और शिक्षा, उनकी भाषा, उनको सुरक्षित रखने के लिए ये अधिकार दिए गए थे ताकि वे अपनी भाषा, संस्कृति, लिपि को सुरक्षित रख सके। उनतीस और तीस अधिकार जो दिया गया था। अब बात करते हैं हम हमारे सबसे इम्पोर्टेंट अधिकार की, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, आर्टिकल बत्तीस। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल बत्तीस। आर्टिकल बत्तीस में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है। अगर ये आर्टिकल नहीं होता तो हमें ये अधिकार प्राप्त ही नहीं होते। ये अधिकार को बनाया गया है स्पेशल। अगर आर्टिकल बत्तीस में कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि उसके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, भाग तीन में वर्णन अधिकारों का अगर उल्लंघन हुआ है तो वह सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। अगर उसके अधिकारों की अवहेलना करता है तो वह सुप्रीम कोर्ट की सहायता ले सकता है, दरवाज़ा खटखटा सकता है। अगर व्यक्ति को लगता है, अगर व्यक्ति को लगता है <clears throat> लगता है कि उसके अधिकारों की अवहेलना हुई है, उसके अधिकारों की अवहेलना, अधिकारों की मतलब भाग तीन में वर्णन अधिकारों की अवहेलना हुई है तो वह सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है। अगर उसको लगता है कि उसके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है तो वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है। और आर्टिकल 226, आर्टिकल 226 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट के बजाय हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं। आर्टिकल 226 के तहत आप हाई कोर्ट में अपने अधिकारों को लागू करवाने के लिए जा सकते हैं। और आर्टिकल 32 है, आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके किसी भी मौलिक अधिकार की अवहेलना हुई है तो आप वहां पर जाकर उनको लागू करवा सकते हैं। ये है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। और इन अधिकारों को लागू करवाने के लिए कोर्ट में पांच रिट जारी किए जाते हैं भाई। इनको लागू करवाने के लिए कोर्ट में पांच प्रकार के रिट जारी किए जाते हैं।
रिट जो हैं पांच प्रकार के हैं जो कोर्ट में जारी किए जाते हैं। रिट पांच प्रकार के हैं जो लागू मौलिक अधिकारों को लागू करवाने के लिए कोर्ट में जारी किए जाते हैं। जो पहला रिट है, <clears throat> पहला रिट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख। रिट इंग्लिश का शब्द है, इसको हिंदी में लेख कहते हैं। ये जो है एक लातिन भाषा का शब्द है, लातिन भाषा का शब्द है, ये लातिन भाषा का शब्द है, भाषा का शब्द, और इसका अर्थ है आप अपना शरीर रख सकते हैं, आप अपना शरीर रख सकते हैं, इसका अर्थ है कि आप अपना शरीर रख सकते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख क्या है कि आप अपना शरीर रख सकते हैं, मतलब अगर आपको कोई बंदी बना ले तो जो न्यायालय है वो आदेश देता है कि सरकार को यह आदेश देता है कि उसको किसी निकटवर्ती न्यायालय में पेश किया जाए और उसकी जो गिरफ्तारी है वो उसके औचित्य और अनौचित्य का पता लगाया जा सके कि वह दोषी है या नहीं। अगर वह दोषी नहीं है तो उसको रिहा कर दिया जाए, अगर वह दोषी है तो कानून के अनुसार उसको दंडित किया जाए। तो लेट जो बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख है वो लैटिन भाषा का शब्द है, इसमें आप अपना शरीर रख सकते हैं, मतलब कि अगर आपको गिरफ्तार किया जाता है तो न्यायालय है जो सुप्रीम कोर्ट है या कोर्ट हाई कोर्ट है वो आपको आदेश देगा, सरकार को आदेश देगा कि आपको निकटवर्ती न्यायालय में पेश किया जाए। अगला जो रिट है, जो लेख है, वो है परमादेश। परमादेश लेख, इसका अर्थ है हम आज्ञा देते हैं, हम आज्ञा देते हैं। इसका अर्थ है हम आज्ञा देते हैं, मतलब कि जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा किसी भी सरकारी अधिकारी को यह आदेश दिया जाता है कानून के अनुसार कि वह अपने कर्तव्यों को कानून के अनुसार निभाए। अगर कोई व्यक्ति को लग, किसी व्यक्ति को लगता है कि कोई सरकारी कर्मचारी अपने अधिकारों को, अपने कर्तव्यों को उचित रूप से नहीं निभा रहा और हमारे अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, तो आप इस रिट के द्वारा उस व्यक्ति, न्यायालय जो है इस रिट के द्वारा उस सरकारी कर्मचारी को यह आदेश देगा कि आप अपने कर्तव्यों को निभाएं।
ये आर्टिकल, ये रिट परमादेश लेख होता है जिसे हम आज्ञा देते हैं। जो तीसरा लेख है वो है अधिकार परीक्षा लेख। अधिकार परीक्षा लेख, अधिकार परीक्षा लेख, जिसका अर्थ होता है किस शक्ति द्वारा, किस शक्ति द्वारा, किस शक्ति द्वारा, ये अगला है। इसमें क्या होता है कि जो न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, जो सा भी न्यायालय होगा, वो न्यायालय क्या करेगा कि ऐसे व्यक्ति को, ऐसे सरकारी व्यक्ति को काम करने से रोकता है जिसकी नियुक्ति कानून के अनुसार ही ना हुई हो। मतलब आपने देखा होगा कई बार कि जो होमगार्ड है वो वैसे ही लग जाते हैं बिना किसी के, मतलब कुछ ले दे के लग जाते हैं, अपना ड्यूटी पर चढ़ जाते हैं, ज्वाइनिंग कर लेते हैं, और उस व्यक्ति को मतलब रोक सकता है अपने कार्य करने से कि भाई आप तो लगे ही नहीं, आप पहले अपने दस्तावेज चेक कराइए, अगर आपको गलत लगता है तो वो उसको हटा देता है। तो यही शक्ति है कि अधिकार परीक्षा लेख है कि किस शक्ति द्वारा, कि आप कानून के अनुसार लगे भी हैं या नहीं, पहले आप अपने कागज़ जो दस्तावेज है वो चेक करवाइए, आप बताइए आपने कौन सा एग्ज़ाम दिया था, किस विधि द्वारा आप लगे हैं, अन्यथा आपको रोक दिया जाता है आपको। कि न्यायालय ऐसे व्यक्ति को कार्य करने से रोक सकता है, ऐसे सरकारी कर्मचारी को कार्य करने से रोक सकता है जिसकी नियुक्ति जो है वो कानून के अनुसार न हुई हो। जो अगला अधिकार है, चौथा जो रिट है, चौथा रिट है प्रतिषेध, प्रतिषेध लेख, प्रतिषेध लेख मतलब जिसका शाब्दिक अर्थ है रोकना, शाब्दिक अर्थ है रोकना, इसका शाब्दिक अर्थ है रोकना, मतलब कि यह जो रिट है, यह रिट और जो दूसरा है उत्प्रेषण लेख, उत्प्रेषण लेख, उत्प्रेषण लेख जिसका शाब्दिक अर्थ है पूर्ण रूप से सूचना प्राप्त करना। ये जो दोनों लेख है, प्रतिषेध लेख और उत्प्रेषण लेख, ये जो दोनों लेख है ये अपर कोर्ट से, अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट में दिए जाते, भेजे जाते हैं। ये जो है अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट में भेजे जाते हैं, जारी किए जाते हैं। अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट को जारी, किए जाते हैं। ये दोनों ही क्या है, अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट को जारी किए जाते हैं, प्रतिषेध लेख और उत्प्रेषण लेख। प्रतिषेध लेख का अर्थ होता है रोकना और उत्प्रेषण लेख का अर्थ होता है पूर्ण रूप से सूचना प्राप्त करना। मतलब इसमें क्या होगा प्रतिषेध लेख में कि अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है या अपर कोर्ट को लगता है कि किसी व्यक्ति को निम्न कोर्ट में या निम्न स्तर न्यायालय में उसको सज़ा दी जा रही किसी, मतलब अगर आपको कोई चोरी के तहत पकड़ लिया जाए और उसमें चोरी की जगह आप, आपको कानून के अनुसार दंडित न किया जाए बल्कि आपको चोरी की सज़ा में फांसी दे दी जाए, तो आप अपर कोर्ट में अपनी याचिका दायर कर सकते हैं और जिसमें आप इसमें रोक लग जाती है कि वहाँ पर आपका मुकदमा अब नहीं चलेगा, अब आप अपर कोर्ट में जाएंगे क्योंकि वहाँ पर आपके साथ न्यायपूर्ण तरीके से आपके लिए फैसला नहीं दिया गया था। इसीलिए प्रतिषेध लेख होता है रोकना, कि आप वहाँ पर रोक सकते हैं उस याचिका को। फिर आता है उत्प्रेक्षण लेख, कि पूर्ण रूप से सूचना प्राप्त करना। इसमें क्या होता है कि आपके पास फैसला आ जाता है, फैसला आने के बाद आपको, आप उसमें अपर कोर्ट में अपील दायर कर सकते हैं कि आपके पास फैसला आ गया कि अब भाई आप, या तो आपको लगता है कि क्षेत्राधिकार से बाहर है, कानून के क्षेत्रों से बाहर है, या फिर कानून के अनुसार नहीं है, या क्षेत्राधिकार से बाहर है कि गलत सज़ा दी गई है, तो फैसला आने के बाद ही आप इसमें पूर्ण रूप से सूचना प्राप्त करना, मतलब कि आप अपर कोर्ट में जा सकते हैं, जिसमें इसमें कोर्ट क्या है अपने आपके पास अभियोग मंगवा सकता है, इसमें मंगवा लेगा कि भाई हमें दीजिए, हम आपकी करेंगे, ताकि किसी व्यक्ति को हानि न पहुंचे। तो ये थे पांच प्रकार के रिट। एक था बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, जो लैटिन भाषा का शब्द है, आप अपना शरीर रख सकते हैं। दूसरा है परमादेश लेख, हम आज्ञा देते हैं। तीसरा है अधिकार परीक्षा लेख, की शक्ति द्वारा प्रतिषेध लेख रोकना और उत्प्रेक्षण लेख पूर्ण रूप से सूचना प्राप्त करना। ये पांच प्रकार के लेख है। अगर किसी को लगता है कि हमारे अधिकारों का उल्लंघन हुआ है तो आर्टिकल बत्तीस के तहत, आर्टिकल बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट में हम अपने अधिकारों को लागू करवाने के लिए जा सकते हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार है और इनको लागू करवाने के लिए, अधिकारों को लागू करवाने के लिए हमें ये पांच प्रकार के रिट, ये पांच प्रकार के रिट जारी करे किए जाते हैं न्यायालय के द्वारा, अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि उनके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है तो। ये थे हमारे मौलिक अधिकारों के छः के छः मौलिक अधिकार जो हमने आज बात कर ली और रिट की भी हमने बात कर ली है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।